आज की वीडियो गाइस काफ़ी इंपॉर्टेंट रहने वाली है क्योंकि टाटा स्टील ने दो बड़ी न्यूज़ निकाल के सामने दी हैं, दो बड़ी अपडेट आई हैं, दोनों अपडेट काफ़ी इंपॉर्टेंट हैं और समझेंगे कि भाई इन अपडेट से कंपनी के शेयर प्राइस पे कितना बदलाव होगा, इन्वेस्टर और ट्रेडर्स किस तरह से इस कंपनी में फ़िलहाल अभी एक्टिव हैं, इस पर भी हम ध्यान देंगे। तो सबसे पहले हम ये मैं आपको बताना चाहूँगा कि अभी तक टाटा स्टील ने क्या-क्या कर लिया है। अभी जैसा मैंने आपको बताया कि भाई टाटा स्टील विलय करने वाला था, उसने विलय कंप्लीट कर लिया है, यानी कि दो कंपनीज आपस में इकट्ठी हो गई हैं। यहाँ पर अब जो शेयर धारक हैं उनको भी लग रहा है कि भाई हाँ टाटा स्टील कुछ आगे बड़ा कर सकती है। जब ये सारी बातें निकल के सामने आ ही रही थी तो टाटा स्टील में आईसीआईसीआई सिक्योरिटी ने भी बड़े टारगेट दे दिए हैं और उन्होंने बोल दिया कि भाई ये स्टॉक एक सौ छप्पन रुपये तक जा सकता है और 167 रुपीज़ का टारगेट उन्होंने रखा है। तो 167 पे तो नहीं गया, लेकिन 151 पे अभी अटका हुआ है स्टॉक, लगभग 1.28% डाउन गया है। जो लोग नहीं जानते कि भाई वाकई में आईसीआई सिक्योरिटी ने ये बात कही है तो मैं एक बार दिखा देता हूँ। मैं न्यूज़ पे चलता हूँ तो मेरे सामने आईसीआई सिक्योरिटी का ये अपडेट इधर देखने को मिल जाता है, जो कि दो दिन पुराना ही है। आप हेडलाइन में ही देख सकते हैं जो बाय टारगेट है one hundred sixty seven ICI security इधर लिखा हुआ है। अब हम आगे डिस्कस करते हैं कि टाटा स्टील को लेकर वो दो बड़ी न्यूज़ क्या हैं जो आपको पता होनी चाहिए। उसके बाद हम ये भी समझेंगे कि इन्वेस्टर ट्रेडर किस तरह से अब इस कंपनी को देख रहे हैं। सबसे पहले मैं स्क्रीनर पे हूँ, मैंने टाटा स्टील ओपन किया हुआ है। मैं डॉक्यूमेंट्स के अंदर चलूँगा। दो अपडेट निकल के आई हैं, एक बारह घंटे पहले की है, एक सत्रह घंटे पहले की है। सबसे पहले हम बारह घंटे पहले यानी कि क्रेडिट रेटिंग को लेकर बात करेंगे। जब जब कंपनी अपनी क्रेडिट रेटिंग डालती है तो इससे आइडिया लग जाता है कि भाई हाँ अब कंपनी को आगे ब्याज मिल सकता है या नहीं, बैंक से पैसा मिल सकता है या नहीं, सरकारी जगहों से पैसा मिल सकता है या नहीं, वो कंपनी की क्रेडिट रेटिंग से पता चलता है। कंपनी ने 28 अगस्त 2024 को अपनी क्रेडिट रेटिंग डाल दी थी। तो एक बार देखते हैं कि बेसिकली कंपनी की इस बार की क्रेडिट रेटिंग कैसी रही है। और जब मैं इस पीडीएफ को पढ़ता हूं तो मुझे एक बात समझ में आती है कि क्रेडिट रेटिंग में कोई भी बदलाव नहीं हुआ है। इस बार जो टाटा स्टील है उसने जो अपनी क्रेडिट रेटिंग है मूडीज़ प्रोवाइडिंग से कराई है। मूडीज़ हम कह सकते हैं एक ऐसी अंतर्राष्ट्रीय क्रेडिट रेटिंग एजेंसी है जो कि हर कंपनी की क्रेडिट रेटिंग निकालती है। तो टाटा स्टील ने अब इस बार यूज़ किया है मूडीज़ की रिपोर्ट्स का। अब देखते हैं कि भाई मूडीज़ किस तरह की क्रेडिट रेटिंग देता है।
तो अगर हम क्रेडिट रेटिंग की इंफॉर्मेशन देखें कि भाई मोदी ने किस हिसाब की क्रेडिट रेटिंग दी है, तो क्लियर नज़र आता है कि जो लॉन्ग टर्म की क्रेडिट रेटिंग है टाटा स्टील की, तो क्लियर नज़र आता है कि जो लॉन्ग टर्म की क्रेडिट रेटिंग है टाटा स्टील की वो है बी ए ए थ्री। और अगर हम आउटलुक की बात करें तो वो स्टेबल है अभी के टाइम पे। मूडीज़ ने ये भी बताया कि भाई हमने ये जो क्रेडिट रेटिंग है इस तरह से क्यों दी है, इसके पीछे के कुछ रीजंस उन्होंने साझा किए हैं जो कि हमें नीचे देखने को मिलता है। और यहाँ पर आप देख सकते हैं, यहाँ पर मोदी का खुद क्लियरली कहना है कि आने वाले टाइम में टाटा स्टील की कमाइयों में आने वाले दो सालों में सुधार होगा, जिससे कि भारत की मैन्युफैक्चरिंग में भी बदलाव हमें देखने को मिलेंगे और यूरोप की मैन्युफैक्चरिंग में भी आपको बदलाव देखने को मिलने वाले हैं। अब यहाँ पर जो क्रेडिट रेटिंग है इसको बढ़ाने का एक और बड़ा वादा यहाँ पर देखने को नज़र आ रहा है। यहाँ पर ऐसा बोला गया है कि भाई जो टाटा स्टील की कमाई है वो बढ़ेगी। इसके पीछे के दो रीजंस उन्होंने बताए हैं। एक है कालीनगर में जो विस्तार बिक्री हुई है, यानी कि कालीनगर का जो प्रोजेक्ट है उसमें भी एक्सपेंशन हुआ है, ये एक बहुत अच्छा पॉइंट है बताया है इन्होंने। दूसरा पॉइंट ये बताया कि भाई यूके की एक जो मैन्युफैक्चरिंग थी या यूके से जहाँ जहाँ माइनिंग होती थी उसको भी उन्होंने अब परमानेंटली क्लोज कर दिया है, क्योंकि वहाँ से लॉस होता था तो उसको हटा दिया है। और जो कालिंग कलिंगा नगर की जो इंडस्ट्री है उसको और भी ज़्यादा एक्सपेंड किया जाएगा और इस वजह से ही जो मोदी हैं उन्होंने इस तरह की क्रेडिट रेटिंग दी है। और वहीं कंपनी के इबिडा को लेकर भी बड़ी बातें निकल के सामने आ रही हैं। कहा जा रहा है कि भाई जो कंपनी का इबीडा है वो 2024 से लेकर 2025 में 290 बिलियन के आसपास था, लेकिन आने वाले टाइम में यानी कि 2025 से लेकर 2026 में ये इबीडा बढ़कर 290 से बढ़कर 380 बिलियन के आसपास होने वाला है। तो अगर ऐसा होता है तो भाई ये बहुत अच्छा साइन है, बहुत पॉजिटिव इम्पैक्ट है जो कि कंपनी हमें आगे दिखाने वाली है। उसके बाद कंपनी का जो प्रोफाइल है वो आपको नीचे देखने को मिल जाएगा, यानी कि टाटा स्टील विश्व की अब दसवें नंबर की सबसे बड़ी स्टील मैं उत्पादक कंपनी बन चुकी है, जिसकी माइनिंग सिर्फ इंडिया में ही नहीं यूके, नीदरलैंड और दक्षिण पूर्व एशिया जैसी अलग-अलग जगहों पर भी आपको देखने को मिल जाएंगे। और कंपनी का जो इबीटा है वो आने वाले टाइम में 2.3 ट्रिलियन तक हो सकता है। तो इसी के साथ हम 17 घंटे पहले आई अपडेट को भी देख लेते हैं। ये है एक्विजिशन को लेकर अपडेट। मैं सिंपली क्लिक करूंगा तो मेरे सामने एक और पीडीएफ खुल जाती है जो कि टाटा स्टील द्वारा ही पब्लिश की गई है। ये अपडेट भी 28 अगस्त 2024 की है और इधर भी हमें काफ़ी इंपॉर्टेंट न्यूज़ देखने को मिलती है। आपको बताना चाहूँगा यह एक लेटर है जो कि टाटा स्टील ने 28 अगस्त 2024 को बॉम्बे स्टॉक एक्सचेंज और एनएसई यानी कि नेशनल स्टॉक एक्सचेंज को भेजा था।
और इस लेटर के अंदर हमें एक जानकारी मिलती है जो कि बहुत ही इंपॉर्टेंट है। यहाँ पर कंपनी सीधा कहती है कि भाई हमने T steel holding PT limited नाम की एक कंपनी को 178 करोड़ से अधिक शेयर्स खरीद लिए हैं उसके, और अगर एक शेयर का प्राइस निकाला जाए तो वो 0.157 यूएसडी डॉलर के आसपास है। और कुल मिलाकर इस खरीद की जो कीमत है 280 मिलियन, लगभग दो हज़ार तीन सौ सैंतालीस करोड़ के आसपास है। और इतने बड़े एक्विजिशन से हम कह सकते हैं कि जो T steel holding PT limited की ऑलमोस्ट एक्विजिशन अब टाटा स्टील के पास हो गई है। तो ये संकेत हमें इधर पॉजिटिव देखने को मिल रहा है। बाकी डिलीवरी परसेंटेज 40% है जो कुछ खास नज़र नहीं आता। और अगर हम एनएससी के ऊपर भी देखें तो यहाँ पर भी हमें वही सिनेरियो देखने को मिलता है। अब आप क्या सोचते हैं टाटा स्टील के बारे में, आपकी क्या राय है, कमेंट करके बता सकते हैं। बाकी गाइज़ ये तो ज़रूर है कि भाई आईसीआई सिक्योरिटी अगर बाय रेटिंग देता है तो कंपनी में ग्रोथ तो होती है। और मैंने आपको बताया भी कि भाई आईसीआई सिक्योरिटी का जो बाय रेटिंग है वो one hundred sixty seven rupees price target है। अब आगे की क्या सिनेरियो बनता है, क्या प्रिडिक्शन ये सही होता है या नहीं, वो हमें कमेंट करके बता सकते हैं। फिलहाल कंपनी को लेकर यही न्यूज़ है। अगर कोई बड़ी न्यूज़, कोई बड़ी अपडेट आएगी तो मैं आपके साथ ज़रूर शेयर करूंगा। वहीं गाइज़ किसी भी तरह का कोई बाय सेल होल्ड रिकमेंडेशन नहीं है, ना ही आपको कोई financial advice है। तो मिलते हैं किसी नई वीडियो के साथ, तब तक के लिए take care and good bye.